मानपता के इतिहास में कहीं भी या आज या भविश्व में इंसानी रिष्टे कभी भी स्थाई नहीं रहेंगे। हाला कि हर इंसान, हर इंसान जो थोड़ा सा रोमैंटिक बनता है, मान लेता है कि ये रिष्टा हमेशा के लिए एक सा रहने वाला है। ऐसी कोई चीज नहीं होती, रिष्टे में बदलाव होता रहता है हमेशा, आपको इसे हर दिन निभाना होता है, एक दिन अगर आपने इसे ठीक से नहीं चलाया तो ये कहीं और जा सकता है, आया ना, नहीं, कृपिया इसे वैसे ही देखिए, जैसा ये है, आपको इसे ठीक से चलाना होगा, नहीं मैं अपनी पूरी कोशिश कर रही हूँ, जाहर है कि दूसरे को लगता है कि आपकी पूरी कोशिश उनके लिए काफी नहीं है, मैं चाहता हूँ कि आप इसके साथ समझोता करें, ये इस बारे में नहीं है, मैं ये नहीं कहरा कि वो जो कर रहे हैं वो सही ह या गलत ये मेरे कहने की चीज नहीं है मैं बस इतना कह रहा हूं कि लोग सदियों से ऐसे ही पेश आते रहे हैं और अब भी हैं मैं कह रहा हूं कि सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि रिष्टे कभी भी एक से नहीं होते कुछ चीजें बदलती रहेंगी आपको कर्तब करत अब एक गिर जाएगी इसके लिए काफी हुनर और ध्यान की जरूरत होती है हाँ या नहीं आप मेंसे कई लोग शादिशुदा हैं क्या ये हुनर और ध्यान नहीं मांगती अगर आप ध्यान नहीं देते तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि क्या हो रहा है इस पर बहुत ध्यान देना पड़ता है है ना अभी अभी किसे ने मुझे यॉरप के एक देश से फोन किया सद्गुरू मैं बस घर के काम कर रही हूं मुझे आकर बचाईए मुझे यहां से अपने आश्रम ले जाईए मैं बस घर के काम कर रही हूं वो बरतन वगरद हो रही है वो बहु अमीर है, लेकिन उसके चार बच्चे हैं, तो हर समय कोई ना कोई काम करने को रहता है, अंतहीन तरीके से, और आज काम वाली नहीं आई, तो आपको बर्तन धोने पड़ेंगे, चार बच्चे हैं, आपको बर्तन धोने पड़ेंगे, और सारे काम करने पड़ेंगे, तो मैं य आपको ये समझना होगा कि रिष्टा एक परिवर्तन शील हकीकत है, ये स्थाई हकीकत नहीं है। अगर आप एक स्थाई रिष्टा चाहते हैं, तो आपको मरे हुए लोगों से रिष्टे बनाने चाहिए। यही कारण है कि ज्यादतर लोग भगवान को चुनते हैं, क्योंकि वो रिष्टा स्थाई होता है। आप जैसे चाहें इसे संभाल सकते हैं, अगर आपने उनके बारे में दस दिन तक नहीं सोचा, और ग्यारवें दिन आप उनके बारे में सोचते हैं, वो फिर भी वही होंगे। आप ऐसे अपने पती या पत्नी या किसी और के साथ कीजिए, तब कुछ और होगा। आप कहीं चले गए, व्यस्त हो गए, भगवान को तीन साल तक भूल गए, आप फिर सोच सकते हैं, तब भी वही होंगे। तो अगर आप स्थाई रिष्टा चाहते हैं, तो आप आपको इंसानों को नहीं चुनना चाहिए। इंसानी रिष्टे परिवर्तन शील हैं, इस पर बहुत ध्यान देना पड़ता है। तो इसलिए, कुछ लोग अपने जीवन में ये तय करते हैं, कि ऐसी चीजों को संभालने के लिए उनके पास समय और शक्ती नहीं हैं, तो वो दूसरा रास्ता अपनाते हैं। जहां ऐसा कोई बंधन नहीं होता, वो अपनी आँखे बंद कर लेते हैं, और अपने में मगने रहते हैं, वो ये परवा नहीं करते कि उनके आसपास कौन है या क्या है, तो आप ऐसा नहीं कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से सबसे अच्छा होगा, किसी को सजा देने की कोशिश में, आप सिर्फ खुद को ही सजा देंगे। वो जो चाहते हैं, वो कर रहे हैं, बहतर ये होगा, कि आप ये देखिए, कि आप अपने जीवन से वाकई क्या चाहती हैं। आपको उनके साथ प्रतिक्रिया करने और उनके जैसी बेवकूफी भरी चीजे करने की जरूरत नहीं हैं। आपको बस बैठ कर इस पर गौर करना होगा, जब आपके भ्रहम तूट जाते हैं। अभी आपके भ्रहम तूट गएं। ये बहुत अच्छी बात है। अगर आपके भ्रहम तूट गए हैं, तो इसका मतलब है कि जीवन आपको हकीकत के करीब ला रहा है, है न। तो ये आपके लिए एक मौका है बैठ कर ये देखने का कि मेरे जीवन की प्रकृति क्या है। देखे, जीवन का ये अंश, जीवन का एक संपूर अंश है, है कि नहीं? क्या ये आधा जीवन है? आप आधा जीवन है या पूरा जीवन? पूरा जीवन. तो फिर ये इतना अधूरा क्यों महसूस करता है कि इसे एक दूसरे इंसान की जरूरत होती है, इस जीवन को भरने के लिए ऐसा क्यों है इस पर गौर करने का यहीं मौका है है ना अगर यह पूरा जीवन है तो यह अपने आप में संपूर्ण है लेकिन अभी आपने इस तरह से बना दिया है कि यह उसके और उसके और उसके बिना नहीं रह सकता तो कहीं न कहीं ये एक अधूरा जीवन है, या कम से कम इसको अपनी प्रकृति की पूर्णता का एसास नहीं हुआ है, है न? ये जीवन का एक संपूर नंश है, जो स्रिष्टा और स्रिष्टी दोनों से भरा हुआ है, एक अध्भुत जोड़ी, जब जीवन आपके दर्वाजे पर इस तरह दस्तक दे रहा है, ये अपने भीतर गहराई से देखने का समय है, न कि किसी दूसरे के साथ प्रतिक्रिया करन और उन्हें सबक सिखाने का, किसे दूसरे को सजा देने से आपका जीवन रुपांतरित नहीं होने वाला, ये आपके जीवन को किसी भी तरह से सुन्दर नहीं बनाने वाला, आपको दो दिनों के लिए एक घटिया संतोश मिलेगा, उसके बाद आप उसके लिए भी अपरा जात्मे का आयाम खोल रहा है, वाकई, कोई आपको ये एहसास दिला रहा है, कि ये सब चीजे कितनी नाजुक हैं, वो आपको धोका दे सकते हैं, वो भाग सकते हैं, वो तलाग दे सकते हैं, या वो मर सकते हैं, है ना, अगर वो मर जाते हैं, तब आप ये नहीं सोचेंगे कि उसने मुझे धोका दिया क्या आप सोचेंगी नहीं लेकिन चाहे जो हो आपको वंचित किया गया है ना मैतुपूर्ण बात यह है कि आप किसी चीज से वंचित हो गई है उसने ये कैसे किया सवाल ये नहीं है चाहे मौत से या तलाग से या धोके से या आप इसे जो भी कह हैं पर मूल रूप से आप वंचित हो गई आपको सिर्फ इसलिए वंचित किया जा सकता है क्योंकि आप ये विश्वास करने के भ्रम में हैं कि ये एक अधूरा जीवन है और इसे कहीं से दूसरे आधे इससे की जरूरत है नहीं ये एक संपूर्ण जीवन है अगर आप एक संपूर्ण जीवन के रूप में विक्सित हुए हैं तो आप देखेंगे कि रिष्टे बिलको ललक प्रकृती के होंगे तब ये साथ आने और साजह करने जैसा ज्यादा होगा न कि निचोडने जैसा इसे रूपांतरित होना होगा अगर रिष्टे को रूपांतरित होना है तो आपको रूपांतरित होना होगा ये एक जबरदस्त मौका है जो किसी ने आपको दिया है ये कहना बंद कीजिए कि किसी ने मुझे धोका दिया है बस ये कहिए कि मुझे कोई भ्रम की अवस्था से परम सत्य की ओर्ध हकेल रहा है हमें उस व्यक्ति को धन्यवाद देना चाहिए